दोस्तों अगर आप stock market ये mutual funds के बारे में जानते होंगे तो आपने SIP के बारे में जरूर सुना होगा पर क्या आपको पता है कि ये SIP होता क्या है नहीं मालूम तो चलिए आज किस वीडियो में समझते हैं तो SIP का मतलब होता है systematic investment plan और SIP mutual fund में invest करने का एक तरीका होता है मतलब कि यहाँ पास आप mutual fund में दो तरी से invest कर सकते हैं एक होता है lump sum और दूसरा होता है SIP lump sum में आप fixed deposit की तरह एक बार में अपने पैसे को लगा कर छोड़ देते हैं उसके लावा SIP में आप हर महीने एक fix रासी को जमा करते हैं मतलब कि SIP के द्वारा आपके bank account से एक fixed amount हर महीने deduct हो जाता है और वो automatically mutual fund में invest हो जाता है